इंग्लिश बोलना हुआ आसान के आज फिर एक नए लेक्चर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। यानि कि आपने अगर अपने लाइफ में लक्ष नहीं बनाया है, तो आज आप मेरे सपोर्ट से, मेरे बताईवी बातों से आप अपने लाइफ में एक खुबसूरत सा, एक बहुत बढ़िया सा लक्ष बना सकते हैं। Students, ये देखा जाता है कि जब एक student 10 प्लस 2 पास आउट कर लेता है, तो उसको समझ में नहीं आता है कि what should I do ahead, मैं लाइफ में आगे क्या करूं। आपने गाना सना होगा, क्या करें, क्या ना करें, ये कैसी मुश्किल हाए, खोई तो बता दे इसका हल मेरे भाई, इसके आगे मैं नहीं का होगा। तो ये mostly students का यही हाल होता है, 12th के exam pass out करने के बाद, या graduation करने के बाद, या जब वो graduate नहीं होते हैं, 10th और 12th में होते हैं, उस समय भी वो confusion की state में होते हैं, कि in life, आगे मैं life में चल के क्या करूं, मुझे कोई बताने वाला होना चाहिए, या मुझे कोई guide करने वाला मिल ज आता, आज का मेरा lecture आपको 100% support करेगा student और आपको एक नई दिशा देगा, आपको एक नई उर्जा देगा, तो चलिए student शुरू करते हैं, आज के हमारे special lecture का नाम है make laksh, यानि कि आपको अपने life में एक खुबसूरस सा laksh बनाना है, right, students, laksh बनाना हमारे लिए क्यों जर important है, right, goal मेरे life में क्या महतु रखता है, बहुत सारी बाते है student, laksh बनाना चाहिए student, right, जब एक student अपने life में laksh बना लेता है, okay, तो उसको एक नई खुशी मिलती है, उसे एक नई उर्जा मिलती है, उसकी एक आगरता, उसका mind जो होता है, एक particular direction में work करना start कर देता है, उ where I have to use my energy, उसे ये पता चाहिता है, where should I use my ability, my potential, right, और जब तक students उसके life में लक्ष नहीं होता न, वो एक बुल की तरह है, like a bull, means एक साण की तरह है, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इहाँ, कभी वहाँ, उसे समझ में नहीं आत कि मैं ये करूँ, क्या मैं वो करूँ, right, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, right, 10 लोग, 10 बाते, 20 लोग, 20 बाते, 50 लोग, 50 बाते, पक जाता है, right, लोग कहते हैं, okay, लक्ष अगर एक student नहीं बनाता है, तो जब वो senior होने लगता है, student, यह समाज है, student, यह जो दुनिया ह जो दोस्त है, पड़ोसी है, रिष्ट्यदार है, अगर आप लक्ष नहीं बनाओगे न, तो यह लोग आप से हमेचा पूसते रहें, भाई, क्या बात है, अब बड़े हो गए हो, क्या सुचा है, अरे कुछ तो बताओ, तो जो मिलेगा आप से, अगर आप 10th में है, या 9th म सुच हो जाता है, अंकल रोज बूसते हैं, क्या करें, क्या न करें, हम तो समझ में नहीं आ रहा है, हम तो समझ में नहीं आ रहा है, क्या करें, इतने option आ गए, कोई कहता है, Google की help ले लो, कोई कहता है, YouTube पे search mark लो, कोई कहता है, अरे वो तुमारे Google में जो है, Mr. शिर्वास् रहते हैं, उनके पास बहुत अकल है, उनके पास चले जाओ, वो तुमें guide कर देंगे, यानि जितने लोग उतनी बात दें, लेकिन हमें इन बातों का ध्यान देना है, student, यह हम आपको बताते हैं, मैं इसलिए to the point, अपने topic को लेके चलना चाहता हूँ, student, ताकि आपका जो क कीमती समय है, life का जो चल रहा है और जो आने वाले समय में आने वादा है, वो बरबाद ना हो, it should not be wasted, you should use your time 100% in your favor, right, तो लक्ष एक उमीद होती है, student, लक्ष एक सपना होता है, और अगर हम उसे life में अचीव करना, right, सीख लेते हैं, या हम उसे हसल करने के लिए आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं, तो हमें life में मज़ा आ जाता है, student, right, इसलिए उस state से हमें बाहर निकलना है, कि क्या करें, क्या ना करें, ये कैसी मुश्किल हाए, right, चलिए, लक्ष कैसे बनाया जाता है, आज मैं आपक okay लक्ष नहीं है, student, तो लक्ष 100% बना लो, क्योंगी लक्ष जिस दिन आप बना लोगे, आपको एक नहीं उर्जा मिल जाएगी, आपको पता चल जाएगा, कि how I have to move in my life and in which direction I have to move, right? जब तक एक student अपने life में लक्ष नहीं बनाता, वो कभी इधर, कभी उधर, कभी इधर, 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 means somewhere, in any direction, he is free to move, लेकिन जब वो एक लक्ष बना लेता है, student, तो वो एक single direction में चलना शुरू कर देता है, he starts moving in the single direction, यह सबसे बड़ा फाइदा होता है, लक्ष बना लेता, और अगर वो लक्ष नहीं बनाता है, student, तो वो कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, means he moves in several direction, यानि कि उसका direction क्या है, clear नहीं है, he has no vision in his life, he has no direction in his life, he is like a bull, right, तो हमें लक्ष बना लेना च चाहिए, student, ताकि हम various directions में, अलग-अलग दिशाओं में रभटें, और एक single direction को पकाड़ लें, और सर्थ उसी में चलना शिरूर कर दें, right, तो student, लक्ष बनाते समय, किन बातों का ध्यान देते हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे बड़ा, student, देखना चाहिए, कि मे मेरी, interest किस sector में है, मैं interest किस sector में रखता हूँ, अगर मेरी interest, मैं 12th bio background का student हूँ, और मेरी interest medical sector में है, तो मुझे medical sector में जाना चाहिए, मुझे PMT की या NEET की तेहरी करनी चाहिए, लेकिन, interest के साथ सब और किन बातों का ध्यान देना चाहिए, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, number two, हमें scope डेखना चाहिए, उसलिए, जो लक्ष मैं बनाता हूँ, interest plus उसका scope क्या है, जैसे हमारे देश में doctors की बहुत कमी है, मैं भारत देश की बात करा, I am talking about my country, India, तो in India, there is a scarcity of doctors, तो अगर आप 12 bio backgrounds हैं और आप medical sector में जाते हैं तो उसका बहुत ज्यादा scope है, right, okay, आप engineering, आपने PCM group से 12 pass out किया है, आपको engineer मनना है, तो engineering का भी बहुत scope है, correct, याणि कि कोई भी course student खराब नहीं होता, यहाँ सवाल क्या उठता है, कि मेरी interest के sector में है, और उस course को जिसमें मेरी interest है, उसका भविश्च क्या है, what is the future, what is the scope of that course, अगर उस course का scope आने वाले 50 साल तक या 100 साल तक है, तो मुझे बिलकुल free of mind, यानि कि बिलकुल दिल से, right, बिना किसी attention के उस course को कर लेना चाहिए, लेकिन अगर उस course का scope 5 साल या 10 साल के बाद खतम हो जाएगा market से, तब एक बार जरूर सोचना चाहिए, कि whether should I do that such course or not, right, जैसे English language है, okay, I teach English language, English language is spoken across the world, अगर को BA या MA English literature से कर लेता है, और linguistic, यानि कि literature world में या grammar world में अपनी एक image बनाना चाहता है, तो here is the vast scope, बहुत बड़ा scope है, यानि आने वाले सो साल तक मैं खतम हो जाऊँगा, I will be no more, but English will remain, तो इसी तरह से student, अब जैसे हमारा commerce trade है, अगर मैं accounts background का student हूँ, 12th password किया है, मुझे पता है कि accounts का बहुत ज़्यादा scope होता है इस दुमिया में, right, okay, इतनी सारी industries हैं, business हैं, companies हैं, partnership, forms हैं, दुकाने हैं, shops हैं, सबको कोई नो कोई accountant चाहिए, सबको कोई नो कोई खाता का ध्यान रखने वाला चाहिए, तो अगर 12th pass होने के बाद आप CA करते हो या CS करते हो तो उसका भी बहुत scope है, आने वाले सौ साल तक है, पचास साल तक है, कोई दिकत नहीं, right, तो हमें जो बात का ध्यान देना चाहिए, लक्ष बना के समय student, कि interest plus उसका scope क्या है, what is the scope of that course, right, अगर उस course का scope नहीं है student, या आने वाले 5 साल, 10 साल में खतम हो जाएगा, तो I should think before taking a decision, मुझे एक निर्णा लेके समय कि जरूर सोचना चाहिए, कि यार मैं ये course करूं या ना करूं, right, any doubt, नमर्थर्ड, थर्ड पॉइंट इस्टुटेंट, हमें अपने budget को जरूर देखना चाहिए student, हमारा budget क्या है, अगर आप middle class family से belong करते हो, और आपने सोचा कि मुझे जो है medical sector में अपना भविष्य सवारना है, तो it is not bad, आपने बहुत अच्छा सपना देखा, your dream is nice, your dream is super, लेकिन सवाल यहां ये है, कि क्या आपका budget है या नहीं है, चुकि medical sector की जो education होती है, वो थोड़ी सी महगी होती है student, ऐसा नहीं है कि scholarship नहीं चलती है, या government की तरह से support नहीं मिलता, उसके लिए आपको पता करना पड़ेगा, यानि कि Google पे आपको search करना पड़ेगा, या मैं medical sector में तैरी करना चाता हूँ, Indian government या और किसी देश की government, हमें क्या support कर सकती है, घबराना नहीं है आपको, यू search on the Google, that how can I take the support of the government, and my budget is not so good, मेरा budget बहुत अच्छा नहीं है, या मेरे parents मुझे बहुत जादा support नहीं कर सकते, so मुझे support की जरूरत है, right, suppose अगर मैं मांग हूँ, कि government की तरफ से support नहीं मिल पा रहा है, या आपके papers अपडेट नहीं है, तो आपको budget को ध्यान में रखते हुए ही, लक्ष को बनाना होता है, यहाँ पर सबसे बड़ी बात होती है, तो आप आगे बढ़ सकते हो, लेकिन अगर budget की वज़े से, आपको दिक्कत हो रही है, तो हो सकता है आपको, निट की तियारी या PMT की तियारी छोड़ के, कोई और decision लेना पड़ सकता है, अगर आपको medical sector में जाना है, तो कोई जरूरी नहीं है, कि मैं MBBS से ही आगे बढ़ू, मैं BAMS भी सोच सकता हूँ, Pharmacy भी सोच सकता हूँ, मैं psychology subjects भी पढ़के, psychologist बन सकता हूँ, या psychiatrist का भी course कर सकता हूँ, महाँ सारे options है student, physiotherapist का भी course कर सकता हूँ, तो महाँ सारी चीज़ें, student budget लोपर बेटान करती है, अगर आपकी family में budget नहीं है student, तो आपको फुड़ा extra, extra, again I repeat this one, extra, क्यानि कि अत्रिक्त हिम्मत दिखानी पड़ेगी, अपने लक्ष को हांसल करने के लिए student, अगर आपने अत्रिक्त हिम्मत नहीं दिखाई, तो यह possible नहीं में पाइलास करें, अगर मैं माननों कि budget आपके favor में है, सारी चीज़ें अच्छी जा रही है, तो उसके बाद आप तुरंट, तुरंट आप एक decision ले लिजे, कि yes, मुझे यही करना है, I have to go for this course, nobody can stop me, सिर्फ एक ही वेक्ति रोग सकता है, and you yourself, और वो आपको दो सकते हो, सारी चीज़ें आपके favor में चल भी चुटेंट, interest भी है, scope भी है course का, जो भी course आप decide करो, budget भी है, और आपने decision ले लिया, decision लेने के बाद, student आपको positive attitude के साथ, action करना होता है, अगर आपने decision ले लिया, और आप आगे बढ़ गए, तो फिर ये जो life होती है, इसमें options बहुत है, आपने medical की तेहरी करना स्टार्ट कर दिया, या IIT की तेहरी स्टार्ट कर दिया, या आपने polytechnic की तेहरी स्टार्ट कर दिया, लेकिन आप first बार में entrance exam में आप disqualify कर गए, आपने decision लिया, आप ट्यारी कर रहे हो, लेकिन आप disqualify कर गए, मेरा जो ये lecture है ने student, ये मैंने बाते कही हैं ने student, मेरी ये बात है, सारे courses पे, हर जो भी student, कोई भी course करना चाहरा हो, ये बातें उस पर apply हो जाएं गी student, लेकिन अगर आप मेरे lecture को, मेरे points को समझेंगे, ध्यान देंगे, तो ये possible है, अगर आप उसको नहीं समझेंगे, कि मैंने अपने points को कैसे आपको समझाया है, तो आप अपने हिसाब से इस काम नहीं निकाल सकते हो, तो ये बहुत बड़ी आपकी उपलब दी होगी student, कि मुझे सर के तुरूब एक अच्छा decision लेने में मदद मिली, और आप मुझे हमिशा thank you बोलोगे student, तो मैंने क्या किया रादास friend, कि budget भी अच्छा है, decision मिले लिया और आप आप आगे बढ़ ले, आपने entrance की तियारी start की, या आप SSE की तियारी कर रहे थे, first time में आप बलेवर हो गए, disqualify कर गए, first second time, third time, कम से कम तीन बार student, कम से कम तीन बार, चार बार जरूर राई करना चाहिए student, जब तक आपकी age, अगर आपको लगता है कि नहीं, मैं पांचे बार भी जा सकता हूँ, पांचे बार कर सकता हूँ, that is your choice, right, that decision you have to take, right, लेकिन आपकी interest, जो है, वो maintain रहनी चाहिए student, क्योंकि एक बार जब एक student, disqualify करता है, ना, उसको किसी exam में, तो उसे लगता है, right, अब उसमें option आगया, कि आप चलो, जो है, S.S.C. के साथ साथ, चलो ये भी कर लेते हैं, चलो ये भी कर लेते हैं, right, एक बार में student, एक ही काम फिर जब आप focus करते हो, तो that can bring success in your life, अगर आप 2, 3, 4 options लेकि चलोगे, कि मैं S.C. की भी त्यारी करनू, right, मैं जो है, ID की भी त्यारी करनू, right, side में, तो फिर मजा नहीं आगा, या आप अलटेखनी की भी त्यारी कर रहे हैं, और अलटेखनी के साथ साथ, N.DA. की भी त्यारी कर रहे हैं, सब एक साथ लेकिशार में, तो that is not so, मतलब एक अच्छा डिसीजन उसे नहीं ता आ जा जा रहेगा, student, that is the state of complex, वो जो है न, एक दुविदा की स्किती होती है, state of dilemma, right, आप परिशान हो, आप complex में हो, परिशानी में हो, confusion में हो, तो वो स्किती अच्छी नहीं है, तो डिसीजन लेने के बाद, student, हमें आगे बढ़ना है, और हम, right, action पर ध्यान देना है, action with, positive attitude, हमने action स्टार्ट कर दिया, यानि कि अपने लक्ष को हासल करने की तरफ कदम बढ़ा दिया, right, लक्ष बनाया, interest थी, तो लक्ष बनाया, scope देखा, budget देखा, decision लिया, action शुरू कर दिया, action किसके साथ, positive attitude के साथ, अगर positive attitude नहीं रहेगा, तो आपके action में हमेशा negativity गया है, right, कभी सोचोगे, यार मैं जो करना हम वो ठीक, एक नहीं, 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 साथ लग रहा है, फिर confusion, फिर, अच्छा, हाँ, ठीक तो है, right, तो इस state से हमेशा, हमें, निकलना है, student, इस state में नहीं जाना है, कभी नहीं जाना है, क्योंकि हमारे action में, जितनी positivity होगी, जितना positive नजरिया होगा, जितनी positive energy होगी, जितना positive सोच होगा, उतनी जल्दी में अपने लक्ष को प्राफ्ट करोगा, right, और क्या करना है, student, action के साथ साथ student, हमें, time table भी बनाना है, time table अगर आप नहीं बनाते हैं, student, तो आपके जो action होगा न, उसमें कभी-कभी दर्वट भी हो सकती है, तो मैंने देखा है, बहुत सारे student, life में लक्ष तो बना लेते हैं, लेकिन time table नहीं बनाते हैं, तो time table क्या होता है, student, आपको discipline सिखाता है, time table, again I repeat, time table, right, 12th standard तक एक student के life में time table रुखा है student, 12th के बाद, अगर वो student के life में लक्ष आ जाता है, तो वो time table को maintain रखता है, और अगर उसके life में लक्ष नहीं होता है, तो वो हो सकता है, उसका time table गरवड हो जाए, spoil हो जाए, या वो हट जाए उसके life से, तो time table, students आपको disciplined बनाता है, अनुशासित बनाता है, time table आपको एक निश्चित दिशार का हमिशा आभास कराते हुए आगे ले जाता है, आपको समय का पाबंद बनाता है, punctual बनाता है, और जब time table नहीं रहता है, तो कब उठ रहे हैं, कब सो रहे हैं, कब आ रहे हैं, कब आ रहे हैं, कब जा रहे हैं, अनुशास्वा आ रहे हैं, time table से हम time की value करना सीखे लें स्टुटेटेट, time table से हमें क्या मिलता है? time table makes us disciplined time table हमें अनुशाशित बनाता है यहनी कि मुझे क्या करना है कैसे करना है किस time पे करना है किस से मिलना है किस से नहीं मिलना है कहां अड़ा होना है कहां नहीं कड़ा होना है किस से कितनी बात करनी है यह सारी चीजें हमें दीने देरे ऐसास होने लगती हैं, क्यों? क्योंकि मेरे life में लक्ष आ गया है और वो लक्ष हमें ये सोचने में मजबूर कर देता है कि मैं जितनी जल्दी, right, time table बना लूँगा अपने life में जितनी जल्दी मैं अपने लक्ष को हासिल करूँगा मैं उतनी आगे life में तरकी कर सकता हूँ, correct तो हमारे life में student time table का बहुत महत्तु है, okay और मैं सबसे बड़ी बात बताना है, जब आपने लक्ष बना लिया student तो आपके अंदर एक खुशी होनी चाहिए, अब आप यहां तक पहुच गया student interest, scope, budget सब चीजें आपके favor में है, right आपके life में student, आप जो target अचीव करना चाहते हो, उस target में खुशी और energy होनी चाहिए, right अगर आपके life में student खुशी नहीं है, आपने target तो बना दिया, लेकर आप खुश नहीं हो, right आप कहीं दुखी हो, तो जितने ज़्यादा आपके life में दुख होगा, right या options रखोगे, तो आपका लक्ष उतनी दूर आपसे जाएगा, या आपको लक्ष सिर्ख करने में time ला जाएगा तो लक्ष एक बार बनाने के बाद student, okay, उसी रास्ते पे चलते हैं और पूरी खुशी से चलना है, पूरी खुशी और energy से चलना है, तो खुशी और energy आपको आपके लक्ष को अचीव करवाती है, यानि happiness and energy energy gets you, right, energy and happiness gets you success in your life आपके life में, right, वो success लेके आती है, खुशी और उर्जा तो जब हम इतना life में आगे बढ़ जाना है student, तो हमें फिर पीछे निमेटना है, समझ में आरी बार, right, अगर आप उस state से आगे बढ़ना चाहते हो, कि क्या करें, क्या ना करें, ये कैसे मुश्य के लहाए, तो आपको इस तरीके से student सूचना है, right, आपने रेते ग्रोशन क movie देखे हो भी student, ये है लक्ष है तेरा, आपने ये गाना भी सुना होगा, बहुत सारे गाने बने है student लक्षे उपर, बहुत सारी inspirational movies बनी है लक्षे उपर, right, एक अमिता बच्चन की movie का भी गाना था, देवाना बन, तू ऐसा बन, देखे जमी, देखे गगन, दिवाना बन तो ऐसे बहुत सारे students गाने आ हैं, जो students को inspire करते हैं, और life में आगे बढ़ने के लिए प्रेरिट करते हैं, लेकिन साथ ये उड़ता है, कि हमारे life में इतने options आ गए हैं, इस age में, right, कि हमें ये समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें, इसलिए मैंने ये कुछ points आपके सामने लिखें student की लक्ष बनाते समय, इन points का आप जरूर ध्यान दीजेगा, तो आपके life में problems की संभावना कम हो जाएगी, और अगर आप इन points का ध्यान नहीं देते हो student, तो आप हमेशा हैरान भरिशान रहोगे, कि यार ये कर लें, कि वो कर लें, अच्छा इधर चल जाएं, य तो हर आदमी हर बात बोलेगा, या अलग आदमी अलग बात बोलेगा, दस आदमी दस बात बोलेगे, तो हमें हमेशा लक्ष बनाते समय student, ये देखना चाहिए, कि मेरी interest किसमें है, कोई भी course student खराब नहीं होता, no any courses, good or bad, आपकी interest कैसी है, उसके बाद उस course का scope देख लीज अगर उस course का scope आने वाले 50 साल, 100 साल तक है, तो आप happily, पुरा खुशी से आप उस course को कर सकते हो, right, आपको लगता है मुझे journalism में field में जाना है, मुझे दूर संचार की field में जाना है, मुझे reporting करनी है, समाज में इतनी घंटाएं होती है, तो इसका बहुत बड़ा scope है, आपक अगर आपका नहीं है, तो आपको थोड़ी अत्रिक्त हिम्मत दिखाते हुए, अपने लक्ष को हासिल करना पड़ेगा, हो सकता है, आपका budget ना हो, लेकिन आपके अंदर एक जिद हो, कि मुझे वहीं चाहिए, तो ये आपकी हिम्मत होगी, आप अगर उसे हासिल करते हैं, तो उसके लिए मैं आपको बढाई दूगा, और अगर आपको लगता है नहीं, कि मेरा budget नहीं है, तो आप अपने decision को change भ आपको अनुशाषत बनाएगा, खुशी और उर्जा आपको सफलता दिलाएगी, in your life, आपके जीवन में, आपको खुश, खुशी के साथ महनत करनी है, खुश हो के अपनी उर्जा को, अपने potential को use करना है, अगर खुशी नहीं होगी student, तो फिर आप दुखी हो जाएंगे, और एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार आप ट्राइ करते हो, यह आपका decision होगा, और आपको खुशी से वो attempt, attempt, try करना है, उस attempt में appear होना है, यह नहीं कि एक बार fail होगे, तो दूसरी बार नहीं, तीन बार, चार बार, यह आपको बडिमेंटरता है, तीन लक्ष, I cannot achieve, मैं नहीं achieve कर सकता हूँ, तो फिर आप इसी तरीके से एक नया लक्ष बना सकते हैं, फिर आप देखो, कि मैं और किस sector में अपनी interest को ले जा सकता हूँ, या मैं adjust कर सकता हूँ, कोई जरूरी नहीं है, कि मैंने अपने life में जो सपना देखा हो, उस सपने को मैं ह आप से नहीं कर लिया, कई बार ऐसा होता है, कि इंजान सोचता है, कि मैं military join करूंगा, I will join army, और वो बच्पन से सोचता है, classic, 7, 8, 9, 10, 10 में पता चलता है, उसकी height नहीं करती है, तो point 1 inch से, 1 inch से, या half inch से, उसके selection में problem आ जाती है, तो सोचता है, मैं क्या करूं, मेरा सपना आर्मी का था, और शुरू से उसने वो देखा था, तो फिर उसको सोचना पता है, क्या करे है, तो हो सकता है, वो teacher बन जाए, हो सकता है, वो counselor बन जाए, तो ये कोई बड़ी बात में test होता है, कई बार ऐसा होता है, कि इंसान actor बनने की सोचता है, और उसकी आवाज बहुत होती है, तो वो singer बन जाता है, लक्ष इंपोर्टेंट है, और लक्ष में changes होना, कोई बड़ी बात नहीं है, अगर change हो जाता है, तो बहुत थंडे दिमाग के साथ, with a cool brain, आराम से सोचते वे, आप आगे life में, आपको लगे कि मेरा पहला जो लक्ष था, वो मुझे हांसल न तो आप second लक्ष भी मना सकते हो, right, thank you friends, आज के लिए इतना बहुत है, thank you for watching my video, और इस वीडियो का strength, बहुत ज्यादा क्या कहते हैं, अपने friends में spread करियेगा, और like करियेगा, subscribe भी करियेगा, क्योंकि आपका अगर दोस्ट, आपका कोई रिष्टेदार, जिसके life में को लक् लक्ष नहीं है, अगर मेरे इस वीडियो को देखके उसने लक्ष मना लिया, तो मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात होगी, कि मैंने एक यूद को, एक लाइफ को, एक नई दिशा दे दी, एक नया लक्ष दे दिया, एक नया जीवन दे दिया, तो student इस दुनिया में हर काम cooperation से होता है, हर आदमी एक दूसरे को support करके ही life में आगे पड़ता है, आज मेरे point से, मेरे thoughts से आपको लक्ष बनाने में, जो खुशी मिलेगी, जो उर्जा मिलेगी, मैं चाता हूँ, उस उर्जा को आप दूसरों को भी देना और उनको भी बताना, thank you friends, मेरे वीडियो को like करना, subscribe करना मत भूलियेगा और bell option जरूर दबाएएगा, right, ताकि आपको latest updates मिलते रहें, thank you students, thank you for today's session, thank you students.